खावटी के लिए दाखिल प्रकरण में गैर अर्जदार फरार हो जाने से पुलिस प्रशासन में खलबली मची। स्थानीय न्यायालय में खावटी प्रकरण दाखिल किया गया, जिसमें गैर अर्जदार पुलिस की हिरासत से फरार होने से एक ही खलबली मची है। प्रवीण पाटिल और स्मिता की शादी हुई और उन्हें बच्चे हुए। इसी बीच प्रवीण और पत्नी में कुछ विवाद हुआ। इस विवाद के चलते प्रवीण ने पत्नी और बच्चों को घर के बाहर निकाल दिया। इस पर स्मिता ने खावटी के लिए न्यायालय में प्रकरण दाखिल किया। प्रकरण न्याय प्रविष्ट होने पर एडवोकेट इब्राहिम बख्श ने युक्तिवाद किया और न्यायालय ने गैर अर्जदार को खावटी की रकम भरने का आदेश जारी किया, लेकिन गैर अर्जदार ने खावटी की रकम भरी नहीं। तब न्यायालय ने उसे एक माह की कैद सुनाई और उसे पुलिस अमलदार अक्षया सावरकर और पवन वानखेड़े की निगरानी में रखा। लेकिन दोपहर तीन बजे पुलिस ने गैर अर्जदार फरार होने की बात न्यायालय को बताते ही एक ही खलबली मची। न्यायालय ने आदेश पारित करने पर हिरासत में लिया गया। गैर अर्जदार इस तरह फरार हो जाने से पुलिस प्रशासन सकते में आ गया है। हिंगनघाट से कैमरामैन योगेश लखोटे के साथ रवि यनौरकर की रिपोर्ट।